Hello friends, welcome to LK ACADEMY. मैं आकाश मेहता। आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स नवंबर फोर्थ वीक के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है। उस मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम था हरिमाऊ शक्ति 2022। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस न्यूज़ के अंदर से क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं, राइट। कि recently on 28 November Harimau Shakti, the annual joint military exercise between the India and Malaysia, वो अभी मलेशिया के अंदर ऑर्गेनाइज की गई थी। सबसे पहला क्वेश्चन कि हरिमाऊ शक्ति कौन से आर्म फोर्स की एक्सरसाइज है? तो आर्मी की, मिलिट्री की। उसके अलावा हरिमाऊ शक्ति कौन सी दो कंट्री के बीच में होती है? इंडिया और मलेशिया के बीच में, राइट। और ये जो हरिमाऊ शक्ति है वो ये एक्सरसाइज कब से होती है इंडिया और मलेशिया के बीच में? 2012 से होती है, बराबर ना। तो आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है। ये एक्सरसाइज का इम्प्लीकेशंस क्या है, उसका इम्पोर्टेंस क्या है? तो joint exercise will enhance the level of the defence cooperation between the Indian army in the Malaysian army and foster the bilateral relationship between the India and Malaysia. तो इंडिया और मलेशिया के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन को बढ़ाएगी एक्सरसाइज और बायलेटरल रिलेशन को भी, अ, मजबूत करेगी, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस स्लाइड के अंदर से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई हरिमाऊ शक्ति एक्सरसाइज जो मिलिट्री की एक्सरसाइज वो कौन सी दो कंट्री के बीच में होती है? इंडिया और मलेशिया के बीच में। कब से होती है? 2012 से होती है। और उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? अगर मैं पार्टिसिपेंट की बात करूं तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज के अंदर इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया? तो जिस तरीके से नेवी के एक्सरसाइज के अंदर शिप्स और मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट्स पार्टिसिपेट करते हैं, जिस तरीके से एयरफोर्स के एक्सरसाइज के अंदर एयरक्राफ्ट्स पार्टिसिपेट करते हैं, और उसी तरीके से मिलिट्री के एक्सरसाइज के अंदर आर्मी के ग्रुप पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये जो हरिमाऊ शक्ति, ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज हुई उसके अंदर आर्मी के कौन से ग्रुप ने पार्टिसिपेट किया? तो Garhwal rifle regiment, Garhwal rifle regiment के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया, राइट, ओके। तो इंडिया की तरफ से हरिमाऊ शक्ति ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज है उसके अंदर इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया? गढ़वाल राइफल रेजिमेंट के द्वारा, बराबर ना, ओके। मलेशिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ओके।
ओके, अगर मैं इस एक्सरसाइज के, अ, बात करूँ तो इस एक्सरसाइज के दौरान दो चीज़ें एस्टेब्लिश की जाएगी दोनों देशों के द्वारा। एक तो joint command post and joint surveillance centre, ये दोनों चीज़ें एस्टेब्लिश की जाएगी। The schedule of this joint exercise also includes the sharing the expertise in the employment of the aerial assets, technical demonstrations, casualty management and casualty evacuation, apart from the planning the logistic at the battalion level. इस एक्सरसाइज के अंदर और भी क्या इंक्लूड हुआ कि भाई दोनों देश अपने अपने जो, अ, टेक्निकल एबिलिटीज़ है वो यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट कर रहे थे। उसके अलावा कि किस तरीके से अगर कोई कैजुअलिटी आ जाती है, कोई डिजास्टर आ जाता है तो उसको किस तरीके से मैनेज करना, उसमें से किस तरीके से बाहर निकालना, बराबर ना। उसके अलावा कि जो, जब कोई बैटल होती है तब लॉजिस्टिक, अ, सपोर्ट कैसे प्रोवाइड करना, तो ये सभी इस एक्सरसाइज का पार्ट है, बराबर ना। तो इंडिया और मलेशिया के बीच में ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज के अंदर, बराबर ना, अ, ये सभी चीज़ यहाँ पे की गई है। Okay, it also includes the joint field training exercise, joint combat discussions and joint demonstrations and the special emphasis on the enhancing the tactical skills and interoperability between the two forces and to promote the army to the army relations. Okay, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है, अगेन यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज हुई है। इस एक्सरसाइज का नाम है ऑस्ट्रा हिंद, ऑस्ट्रा हिंद 2022, और ये फर्स्ट एडिशन हुआ है, इसके लिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये ऑस्ट्रा हिंद, ये जो एक्सरसाइज है वो मिलिट्री एक्सरसाइज है। उसके अलावा कौन सी दो कंट्री के बीच में हुआ है तो नाम से ही पता चलता है, हिंद मतलब इंडिया और ऑस्ट्रा मतलब ऑस्ट्रेलिया। तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई, उसका फर्स्ट एडिशन हुआ था, और ये कहाँ पे हुई है, राजस्थान के अंदर, बीकानेर के अंदर, बराबर ना। तो इसके लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि फर्स्ट एडिशन है, राइट। अगर मैं इस एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेंट्स की बात करूँ तो जिस तरीके से वो हरिमाऊ एक्सरसाइज के अंदर गढ़वाल रेजिमेंट ने तो, अ, पार्टिसिपेट किया था, आर्मी का एक ग्रुप है, उसी तरीके से ये जो ऑस्ट्रा हिंद जो एक्सरसाइज हुई उसके अंदर आर-, ये भी मिलिट्री एक्सरसाइज है, तो आर्मी के कौन से ग्रुप के द्वारा यहाँ पे पार्टिसिपेट किया गया है, डोगरा रेजिमेंट के द्वारा, डोगरा रेजिमेंट के द्वारा, बराबर ना, राइट। और इस एक्सरसाइज का एम क्या है, to strengthen the military ties between the India and Australia, share the best practices, दोनों एक दूसरे की टेक्नोलॉजी को यहाँ पे शेयर करेंगे। उसके अलावा promote the understanding and interoperability for the multi domain operations in the semi desert conditions under the UN mandate of the peace enforcement. तो ये जो एक्सरसाइज हो रही है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो ये यूएन का जो मैंडेट है पीस इन्फोर्समेंट के, अ, पीस इन्फोर्समेंट का, उसको इम्प्लाई करने के लिए ये एक्सरसाइज हो रही है, राइट। ओके, ओके, अगर मैं इस एक्सरसाइज के की पॉइंट्स के बारे में बात करूँ कि during the exercise there will be training on the new generation equipment and specialist weapons such as the snipers, surveillance and communication equipment for the high level of the situational awareness as well as the casualty management, evacuation and the planning logistics. तो जिस तरीके से जो ऑब्जेक्टिव से हरिमाऊ एक्सरसाइज हुई थी बराबर इंडिया और मलेशिया के बीच में, वही सेम ऑब्जेक्टिव इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑस्ट्रा हिंद के अंदर हुआ है, बराबर ना। एक दूसरे की टेक्नोलॉजीज को शेयर करना, एक, अ, किस तरीके से कैजुअलिटी को मैनेज करना है, उसमें से बाहर निकलना है, लॉजिस्टिक जब बैटल होता है तो लॉजिस्टिक किस तरीके से प्रोवाइड करना है, तो ये सब एक्सरसाइज का पार्ट है, बराबर ना। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, अगेन एक इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज समन्वय 2022, एक joint humanitarian assistance and disaster relief exercise है और ये किसके द्वारा होस्ट किया गया? इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। तो ये एक्सरसाइज दो कंट्री के बीच में नहीं हो रही है, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के बीच में हो रही है, इसके बारे में बात करते हैं। The annual joint humanitarian assistance and disaster relief exercise, उसका नाम क्या है? समन्वय 2022, वो ऑर्गेनाइज किया गया किसके द्वारा? इंडियन एयरफोर्स के द्वारा, राइट। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश आगरा के अंदर, राइट। ये समन्वय 2022 ये जो एक्सरसाइज है वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है to exchange the domain knowledge, to exchange the experience, to exchange the best practices. किसके साथ? एशियन कंट्रीज के साथ। Association of the South East Asian nation, Asian countries है 10 एशियन कंट्रीज, उसके साथ बेस्ट प्रैक्टिसेस को एक्सचेंज करने के लिए, अपने एक्सपीरियंस को एक्सचेंज करने के लिए, अपने डोमेन नॉलेज को एक्सचेंज करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है ये समन्वय 2022 एक्सरसाइज, बराबर ना। ओके ओके, अभी इस एक्सरसाइज का मेन मोटिव क्या है? तो इस एक्सरसाइज का मेन एम है to evaluate the effectiveness of the institutional disaster management structures and contingency measures. इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? Humanitarian assistance and disaster relief exercise, H A D R exercise, बराबर ना। तो ये अगर कोई डिजास्टर आ गया तो हम उसको किस तरीके से हैंडल करते हैं, तो ये जो हम प्रैक्टिस करते हैं वो हम एक्सचेंज करते हैं एशियन कंट्रीज़ के साथ, और जो एशियन कंट्रीज़ प्रैक्टिस करती है वो हमारे साथ एक्सचेंज करती है, और ये एक्सरसाइज वो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। समझ में आया फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, और यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है इंस्टीट्यूशनल डिजास्टर मैनेजमेंट स्ट्रक्चर्स। मतलब यहाँ पे देखो कोई भी डिजास्टर आएगा तो एक संस्था से काम नहीं होता, आपको बहुत सारी संस्था को साथ में मिलकर काम करना पड़ता है, राइट। तो ये इंस्टीट्यूशंस की अगर बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो कौन सी इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे हैं उसके बारे में देखते हैं। तो arm forces, national disaster management authority, national disaster response force, DRDO, Border Road Organisation, Indian Meteorological Department, civil administration, बराबर ना, ये सभी मिलके कोई डिजास्टर आया तो उसको किस तरीके से हैंडल करेंगे, तो ये डिजास्टर रिलीफ एक्सरसाइज है समन्वय 2022, राइट, ओके। और कौन सी कंट्रीज़ के साथ यहाँ पे, अ, नॉलेज को एक्सचेंज करने की बात चल रही है? एशियन कंट्रीज़ के साथ, बराबर ना, ओके। अगर मैं डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करूँ इंडिया के अंदर, तो National Disaster Management Authority is a apex statutory body for the disaster management in the India. वो कब बनाई गई थी? 2006 के अंदर। कौन से एक्ट के अंडर में? डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंडर में। और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के एक्स ऑफिसर चेयरपर्सन कौन है? Prime minister. बहुत ही important question, right. Under the aegis of the headquarter integrated defence staff, Indian Defence Forces have been conducting the HADR operations both within and outside the country. तो ये इंडियन डिफेंस फोर्सेस जो ये humanitarian assistance and disaster relief जो एक्टिविटी करते हैं, ऐसा नहीं कि वो इंडिया के अंदर ही करते हैं, वो फॉरेन कंट्री के अंदर भी करते हैं। वो, अ, अभी कुछ, अ, साल पहले, अ, श्रीलंका का एक शिप, अ, एक जगह पे फंस गया था, बराबर ना। तब इंडिया के डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स ने, बराबर ना, वहाँ पे उस शिप को बचाया था, इंडियन कोस्ट गार्ड के, बराबर ना, राइट। तो state disaster management authorities are headed by the respective chief minister. National disaster management authority किसके द्वारा हेड किया जाता है? इसके एक्स ऑफिसर चेयरमैन है पीएम, प्राइम मिनिस्टर। और जो स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी उसको किसके द्वारा हेड किया जाता है? चीफ मिनिस्टर्स के द्वारा, बराबर ना, ओके। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently NITI Aayog, National Institution for the Transforming India, NITI Aayog ने एक रिपोर्ट लॉन्च किया है। कौन से टॉपिक के ऊपर? Carbon capture, utilization and storage के ऊपर। तो इस रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। तो अभी recently National Institution for the Transforming India, उन्होंने अभी एक रिलीज किया है एक रिपोर्ट, उसका नाम है carbon capture, utilization and storage policy framework and its deployment mechanism in the India. ये रिपोर्ट का नाम है carbon capture, utilization and storage policy framework and its deployment mechanism in the India. और ये रिपोर्ट किसके द्वारा प्रिपेयर किया गया है? M N Dastur and company limited, which received the financial assistance under the research scheme of the NITI Aayog. ये रिपोर्ट को प्रिपेयर किया है इस कंपनी के द्वारा, लेकिन फाइनेंशियल असिस्टेंस किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया है? नीति आयोग के द्वारा, बराबर ना, ओके। और रिपोर्ट को लॉन्च किसके द्वारा किया गया है? नीति आयोग के द्वारा, सिंपल, बराबर ना।
अगर मैं कुछ की पॉइंट्स के बारे में बात करूँ इस रिपोर्ट के, तो India is the third largest emitter of the CO2 in the world after China and US, with estimated annual emissions of about 2.6 gigaton per annum. The role of the carbon capture, utilization and storage is important for the India in achieving its targets, including the 50% of its total installed capacity from the non-fossil based energy sources, 45% reduction in the emission intensity by 2030 and taking steps towards the achieving the net zero by 2070. देखो यहाँ पे इंडिया के तीन इंपॉर्टेंट टारगेट्स यहाँ पे डिस्कस किए गए हैं। इंडिया ने एक तो टारगेट रखा है कि 2070 तक, 2070 तक वो नेट जीरो एमिशन क्रिएट करेगा, मतलब जितना कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करेगा उतना ही कार्बन डाइऑक्साइड वो एट, एटमॉस्फेयर में से एब्जॉर्ब करेगा, या तो फिर इतना ही रिन्यूएबल एनर्जी को एस्टैब्लिश करेगा। 2005 के अंदर जो कार्बन इंटेंसिटी 45, अ, जो जितनी भी थी उससे 45% रिडक्शन करना है 2030 तक, बराबर ना। ओके, उसके अलावा 2030 तक जितनी भी अ, एनर-, अ, जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी उसमें से 50% नॉन फॉसिल फ्यूल से प्रोड्यूस करनी है। तो ये तीन इंडिया के मेन टारगेट है, बराबर ना, जो हमको अचीव करने हैं, और ये जो carbon capture utilisation and storage वो इसके अंदर काम में आएंगे। तो I think आपको इस रिपोर्ट के अंदर अच्छे से पता चल गया होगा किस तरीके से कार्बन कैप्चर यूटिलाइजेशन स्टोरेज किया जाता है, वो क्या है, किसने इसके ऊपर रिपोर्ट लॉन्च किया और रिपोर्ट किसके द्वारा बनाया गया, बराबर ना। I think आपको समझ में आया होगा। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently fifty third edition of the International Film Festival of India उसको होस्ट किया गया, कहाँ पे? गोवा के अंदर। उसके बारे में बात करते हैं। The fifty third International Film Festival of India was held in Goa from 20 November to 28 November 2022। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहली लाइन में एक क्वेश्चन हो गया कि भाई International Film Festival of India कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ था 2022 का एडिशन गोवा के अंदर, कौन सा एडिशन था? फिफ्टी थर्ड एडिशन था। International Film Festival of India is an annual film festival which has been organized with the philosophy of the Vasudhaiva Kutumbakam, the world is one family, right? तो ये जो International Film Festival of India कौन सी फिलोसॉफी को, कौन सी फिलोसॉफी के ऊपर होता है? वसुधैव कुटुंबकम की फिलोसॉफी के ऊपर, राइट। और ये जो इवेंट है वो जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया जाता है by the National Film Development Corporation and the Entertainment Society of the Goa. तो ये जो इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था वो दो संस्था के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था, नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और Entertainment Society of the Goa के द्वारा। तो I think आपको इस फर्स्ट स्लाइड के अंदर समझ में आया होगा इस न्यूज़ की।
ओके, अगर मैं इस इवेंट्स के कुछ स्पॉटलाइट इवेंट्स की अगर बात करूँ, बराबर ना, international film festival of India के, बराबर ना, तो यहाँ पे ये इवेंट के शुरुआत में as a part of the country focus package आठ अलग-अलग कंट्री की आठ मूवीज़ को दिखाया गया था और उसमें स्पॉटलाइट नेशन कौन बना, कौन सी कंट्री की मूवी सबसे अच्छी साबित हुई, फ्रांस। तो ये आपको ध्यान में रखना है। Opening and closing films of the international film festival of India कौन कौन सी फिल्म थी, तो एक तो Austrian film Alma and Oscar directed by the, uh, Dieter Berner and Kyrgyz and Kyrgyzstan की एक फिल्म थी परफेक्ट नंबर, बराबर ना। तो ये ओपनिंग फिल्म थी Austrian film Alma and Oscar और किर्गिस्तान की परफेक्ट नंबर वो क्लोजिंग फिल्म थी इस सेरेमनी की। हाँ, तीन फिल्म्स तीसरी मंजिल, दो बदन एंड कटी पतंग ऑफ आशा पारेख, जिनको अभी इस साल दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2020 का दिया गया, उनकी तीन फिल्म को इस अवार्ड के दौरान स्क्रीन किया गया था। उसके अलावा there were 42 pavilions and for the first time pavilions appeared at the IFFI in line with the significant international markets such as the Cannes Film Festival, जिसको ऑस्कार अवार्ड भी बोला जाता है, बराबर ना। तो जिस तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे जैसे, अ, अवार्ड्स के इवेंट होते हैं, अलग-अलग पेविलियंस का ऑर्गेनाइजेशन किया जाता है, उसी तरीके से international film festival of India के अंदर पहली बार 42 पेविलियंस का एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। पेविलियंस मतलब यहाँ पे 42 अलग-अलग कंट्रीज, अ, अ, अपने अपने पेविलियंस में बैठते हैं, बराबर ना, अपने अपने, अ, चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, अपनी जो फेमस चीज़ है अपने देश के अंदर उसको रिप्रेजेंट करते हैं, उसको, अ, दुनिया के सामने दिखाते हैं, सिंपल, बराबर ना। उसके अलावा during this event 53rd edition of the International Film Festival of India, megastar Chiranjeevi receives the Indian Film Personality of the Year award for the 2022। कि जो साउथ के जो मेगा स्टार है उनका नाम है वैसे कोनिदेला शिवाशंकरा वारा प्रसाद, जिनको, अ, चिरंजीवी के नाम से जाना जाता है, उनको Indian film personality of the year award for 2022 के नवाजा गया है। He is the widely regarded as a megastar of the Tollywood and he has also received the Padma Bhushan Award in 2006. Important है। Chiranjeevi had a distinguished acting career that lasted more than 4 decades. 40 साल से वो एक्टिंग करियर के अंदर है, right. He has appeared in more than 150 Telugu language feature films in addition to few in Hindi, Tamil and Kannada, right. तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी international film festival of India के अंदर Indian film personality of the year award 2022 किसको मिला? चिरंजीवी। अगर उनका नाम, ओरिजिनल नाम पूछा जाए तो कोनिदेला शिवशंकरा वारा प्रसाद, राइट। वो टॉलीवुड के, अ, एक्टर है, 40 साल से काम करते हैं और 150 से ज़्यादा तेलुगु लैंग्वेज फिल्म के अंदर उन्होंने काम किया है। उसके अलावा fifty third edition of the International Film Festival of India के अंदर ईरान की एक फिल्म नरगेसी को ICFT UNESCO Gandhi medal honour किया गया। अब ये ICFT UNESCO Gandhi medal को जीतने वाली नरगेसी फिल्म वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करती है? ईरान से। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, राइट। उसके अलावा अगर ये मूवी के ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करूँ तो movie revolves around a man with the Down syndrome and the burdens and consequences it imposes on his life. कि डाउन सिंड्रोम की वजह से कैसे किस तरीके के बर्डन्स आते हैं लाइफ के ऊपर, किस तरीके के कंसिक्वेंसेस आते हैं, तो ये डाउन सिंड्रोम के ऊपर वो मूवी फोकस थी, बराबर ना। तो उस मूवी को, उस मूवी का नाम था नरगेसी, वो ईरान की मूवी थी और उसको यहाँ पे गांधी मेडल दिया गया, बराबर ना। अगर मैं इस गांधी मेडल के बारे में बात करूँ तो Gandhi medal is given to the one film each year at International Film Festival of India by the ICFT Paris and the UN Educational Scientific and Cultural Organization. तो ICFT एक पेरिस की संस्था है और यूनेस्को एक यूएन की संस्था है, दोनों के द्वारा गांधी मेडल दिया जाता है International Film Festival of India के दौरान, राइट। और ये मेडल को एस्टेब्लिश किया था यूनेस्को के द्वारा 1994 के अंदर, right, to celebrate the 125th birth anniversary of the Mahatma Gandhi. Since then ICFT UNESCO Gandhi medal has granted to the movie that best depict the Mahatma Gandhi principle. जो महात्मा गांधी के प्रिंसिपल को जो मूवी के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया जाता है उसको एक गांधी मेडल दिया जाता है, बराबर ना। ओके। उसके अलावा International Film Festival of India के अंदर गोल्डन पीकॉक अवार्ड भी दिया जाता है। तो Spanish film I have electric dreams by the Costa Rican film film maker Valentina Morel, उनको भी गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला। गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसके लिए? बेस्ट डायरेक्टर के लिए। ये डायरेक्टर कहाँ से है? कोस्टारिका से। लेकिन उन्होंने फिल्म कौन सी बनाई है? I have electric dream, और वो कौन सी कंट्री की फिल्म है? स्पेन की, बराबर ना, राइट। तो उनको गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला है। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसको मिला? तो वेलेंटीना मोरेल, कौन सी फिल्म के लिए? I have electric dream के लिए, बस सिंपल, बराबर ना। अगर मैं silver peacock for the best director, golden peacock तो उनको मिला, लेकिन silver peacock for the best director किसको मिला? To the Nadir Sever for his work on the Turkish film No End. No End ये तुर्की की फिल्म थी, उनके लिए उनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड सिल्वर पीकॉक अवार्ड मिला, किसको? नादिर सेवियर को, राइट।
यहाँ पे मैंने बहुत सारे गोल्डन पीकॉक और silver peacock for the best actor, best actress, बराबर ना, यहाँ पे लिखे हुए हैं। आप एक बार उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, बराबर ना, एक बार जस्ट रीड करना है, राइट। उसके अलावा इस इवेंट के दौरान गोवा के जो चीफ मिनिस्टर है डॉक्टर प्रमोद सावंत, उन्होंने एक कैंपेन लॉन्च किया, एक क्लीन अप कैंपेन। उस कैंपेन का नाम क्या था? क्लीन अथॉन। और ये कैंपेन क्यों लॉन्च किया गया था? To foster the value of the keeping our surrounding clean was launched at the final day of the International Film Festival of India. It encompasses both tourist and residents of the state of the Goa. मतलब यहाँ पे जो टूरिस्ट आए थे, जो गोवा के रहने वाले भी जो लोग हैं, वो इस कैंपेन के अंदर पार्टिसिपेट किया। उन्होंने अपने आसपास के एरिया को साफ किया। कौन से कैंपेन के अंदर? क्लीन अ थोन कैंपेन, बराबर ना। It was organized by the Divyaj Foundation and the Bhamla Foundation in partnership with the Goa government. The event was officially launched by Doctor Pramod Sawant, the Chief Minister of Goa, बराबर ना। तो क्लीन अ थोन कैंपेन कौन से गवर्नमेंट का है? गोवा का। International film festival of India के दौरान आयोजित किया गया था, राइट। और ये अपने आसपास के, अ, सराउंडिंग एरिया को क्लीन करने का यहाँ पे इस इवेंट का मेन ऑब्जेक्टिव है। ओके, उसके अलावा International Film Festival of India के दौरान एक चैलेंज लॉन्च किया गया था, बराबर ना। और ये चैलेंज का सेकेंड एडिशन था। उस चैलेंज का नाम क्या था? 75 creative minds of the tomorrow. 75 creative minds of the tomorrow, right. और इस चैलेंज के अंदर 53 आवर के अंदर मूवी को आपको बनाना था। 53 आवर के अंदर कोई एक टॉपिक के ऊपर आपको एक मूवी बनाना था 53 आवर के अंदर, राइट। और ये जो इनिशिएटिव है वो कौन से, किसका इनिशिएटिव है? Ministry of Information and Broadcasting Ministry का इन्फ-, अम, इनिशिएटिव है। And the competition was launch by the Union Minister Anurag Singh Thakur, जो Ministry of Information and Broadcasting है, बराबर ना। और ये कॉम्पिटिशन किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? National Film Development Corporation in partnership with the Shorts TV, बराबर ना। ओके, तो अगर मैं इस कंपटीशन की बात करूँ तो competition presented a challenge to the 75 creative minds chosen from the all around the India to create a short film on their vision of India at the rate 100, all in the 53 hours. ये जो कंपटीशन है कि टोटल 75 क्रिएटिव माइंड्स, अ, को सिलेक्ट किया गया, राइट, जिन्होंने अपना अपना ऑडिशन दिया होगा। और थीम क्या रखा गया था कि उनको अपना विजन को प्रेजेंट करना था कि भाई इंडिया 100 साल के बाद, मतलब जो आज़ादी के 100 साल के बाद कैसा होगा, बराबर ना, राइट। और ये उसके ऊपर एक मूवी बनानी थी 53 आवर्स के अंदर। The number of the film makers honoured represent the 75 years of the Indian independence.
First 5 short films were made in the 53 hour time frame. Total 75 ने पार्टिसिपेट किया था, लेकिन उसमें से 5 ने 53 आवर टाइम फ्रेम के अंदर, अ, शॉर्ट फिल्म बनाई और उसमें से डियर डायरी इस मूवी को ये अवार्ड मिला। Movie by the team Purple that underscores the issue of the women safety. उन्होंने वुमेन सेफ्टी के ऊपर फोकस किया था, राइट, डियर डायरी, और उनको ये अवार्ड मिला, राइट। बाकी के 4 अंतर्दृष्टि, द रिंग, ऑलमोस्ट एंड सौ का नॉट, राइट, ये बाकी के 4, अ, शॉर्ट फिल्म्स थी, लेकिन अवार्ड किसको मिला? डियर डायरी को। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। अगर मैं international film festival of India की बात करूँ तो उसके चेयरपर्सन कौन है? तो अनुराग सिंह ठाकुर, जो मिनिस्टर होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के, वो 1952 के अंदर यह, अ, एस्टेब्लिश किया गया था। ओके, ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, अगेन एक important award, national sports awards 2022, which is announce by the ministry of youth affairs and sports. और ये अवार्ड टोटल 41 अवार्ड इसको दिए गए। कितनी कैटेगरी के अंदर? 6 कैटेगरी के अंदर। तो उसके बारे में बात करते हैं। तो अभी recently national sports awards were announced by the ministry of youth affairs and sports, which will be conferred upon the 41 deserving sports person, coaches and entities under the 6 different different categories by the president of India Draupadi Murmu at the specially organised function at the Rashtrapati Bhavan. तो ये अवार्ड किस, किस, किसके द्वारा दिया जाएगा? President of India Draupadi Murmu ji के द्वारा। लेकिन ये अवार्ड दिया किसके द्वारा जाता है? देखो, प्रेजेंट प्रेसिडेंट के द्वारा दिया जाता है, बराबर ना। लेकिन ये अवार्ड का अनाउंसमेंट कौन करता है? Ministry of youth affairs and sports करते हैं, बराबर ना। ओके, तो इस नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में बात करते हैं। ओके, अगर मैं नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स की बात करूँ तो सबसे बड़ा अवार्ड है स्पोर्ट्स अवार्ड के अंदर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022। कितने लोगों को इस बार ये अवार्ड मिला गया? एक। किसको दिया गया? शरद कमल अचंता, जो कौन से, अ, फील्ड से बिलोंग करते हैं? टेबल टेनिस से, बराबर ना। शरद कमल अचंता, शरद कमल अचंता टेबल टेनिस से बिलोंग करते हैं, उनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022 दिया गया। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की अगर मैं बात करूँ, it is the highest sporting honour of the India. It is given for the most outstanding performance in the field of the sports by the sports person over a period of the 4 year, over a period of the 4 year. तो 4 साल के अंदर जो स्पोर्ट्स पर्सन ने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस किया होता है उसको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया जाता है। और इस बार एक खिलाड़ी को दिया गया, शरद कमल अचंता, टेबल टेनिस से बिलोंग करता है।
पहले मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कहा जाता था, लेकिन 2021 के अंदर उसका नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रखा गया, राइट। अभी तक 2022 तक 58 रेसिपेंट को ये अवार्ड मिला है, राइट। और उसके अंदर कितना प्राइस मनी मिलता है? 25 लाख। ओके, अगर मैं दूसरे अवार्ड की बात करूँ, नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड में सेकंड हाईएस्ट अवार्ड कौन सा है? Arjun awards for outstanding performance in the sports and games. कितने अवार्डीज है इसके 2022 के अंदर? 25। It is the second highest sporting honour of the India to acknowledge the good performance over a period of the previous 4 years and for showing the qualities of the leadership, sportsmanship and a sense of the discipline. तो अर्जुन अवार्ड्स लास्ट 4 साल के अंदर अगर आपने अच्छा परफॉर्मेंस किया है तो आपको ये अवार्ड दिया जाता है। सेकंड हाईएस्ट ऑनर है स्पोर्ट्स के अंदर। It should noted that the Arjun Award was the highest sporting honor of the India before the introduction of the Major Dhyan Chand Khel Ratna in 1991-1992. देखो, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के अंदर। और ये, अ, अर्जुन अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? 1961 के अंदर। तो ये 30 साल तक तो सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा था? अर्जुन अवार्ड्स, बराबर ना, राइट। उसके अंदर कितना प्राइस मनी दिया जाता है? 15 लाख। ओके, चलो, तो यहाँ पे मैंने ये टोटल कौन, अ, जितने भी लोगों ने अर्जुन अवार्ड्स जीते हैं उनके बारे में आपको टेबल में लिखा है। आपको यहाँ पे एक बार उसको पढ़ जाना है। और उसके अलावा कौन से स्पोर्ट्स पर्सन ने, कौन से स्पोर्ट्स पर्सन को कौन सी स्पोर्ट्स के अंदर ये अवार्ड मिला है वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल, अ, इल्दोस पोल, बराबर ना, तो वो एथलेटिक्स से बिलोंग करता है। फॉर एग्जांपल लक्ष्य सेन, वो बैडमिंटन से बिलोंग करते हैं, बराबर। प्रणय एच एस वो बैडमिंटन से बिलोंग करते हैं। तो वो आपको ऐस-, इस तरीके से पढ़ना है, बराबर ना। ओके, तो ये टोटल twenty four, sorry, twenty five, अ, जो स्पोर्ट्स पर्सन को अर्जुन अवार्ड मिले हैं, बराबर ना, वो कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं उसका मैंने पूरा, पूरा यहाँ पे आपको लिस्ट दिया है। ओके, थर्ड कैटेगरी है फ्रेंड्स द्रोणाचार्य अवार्ड की। द्रोणाचार्य अवार्ड, बराबर ना। तो नाम से पता चलता है कि भाई द्रोणाचार्य कौन थे, तो क्या अर्जुन और एकलव्य के गुरु थे। तो द्रोणाचार्य अवार्ड ये नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड है, लेकिन ये कोचिस को दिया जाता है। और इस बार 7 अवार्ड इसको ये अवार्ड दिया गया, 4 रेगुलर कैटेगरी के अंदर और 3 लाइफ टाइम कैटेगरी के अंदर। अभी रेगुलर कैटेगरी के अंदर जो कोच ने लास्ट 4 ईयर के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस किया है तो उनको रेगुलर कैटेगरी के अंदर अवार्ड दिया जाता है, और जो कोचेज ने पूरी लाइफ टाइम के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस किया है, बराबर ना, खास करके पास्ट 20 ईयर्स के अंदर, बराबर ना, लास्ट 20 साल से वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उनको लाइफ टाइम कैटेगरी के अंदर अवार्ड दिया जाता है। रेगुलर कैटेगरी के अंदर प्राइस मनी है 10 लाख रुपया और लाइफ टाइम कैटेगरी के अंदर प्राइस मनी है 15 लाख रुपया। तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, बराबर ना। तो रेगुलर कैटेगरी के अंदर किसको मिला अवार्ड ये मैंने यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया है, कौन सी डिसिप्लिन में मिला वो भी आपको ध्यान में रखना है, बराबर ना।
और लाइफ टाइम कैटेगरी के अंदर किसको मिला वो भी मैंने यहाँ पे लिखा है, बराबर ना। कौन सी कैटेगरी वो भी आप एक बार पढ़ लेना, बराबर। सबसे पहली बार रेगुलर कैटेगरी का ये द्रोणाचार्य अवार्ड कब दिया गया था? 1985 के अंदर। और लाइफ टाइम कैटेगरी का द्रोणाचार्य अवार्ड कब दिया गया? 2011 के अंदर, बराबर ना। ओके ओके, हमारी नेक्स्ट कैटेगरी है fourth category, Dhyanchand award for the life time achievement in the sports and games 2022। तो ये जो अवार्ड है वो रिटायरमेंट के बाद जो स्पोर्ट्स पर्सन स्पोर्ट्स के डेवलपमेंट के अंदर अच्छा कंट्रीब्यूशन करता है उसको ये अवार्ड दिया जाता है। Dhyanchand award for the life time achievement in the sports and games. Retirement के बाद जो अच्छा कंट्रीब्यूशन देता है स्पोर्ट्स के अंदर उसको ये अवार्ड दिया जाता है। तो इस पर चार अवार्डी को ये अवार्ड दिया गया है। उसके अंदर भी प्राइस मनी है पंद्रह लाख रुपया, सॉरी दस लाख रुपया। उसके अंदर प्राइस मनी कितनी है? दस लाख रुपया। और कौन कौन से चार अवार्डी है वो मैंने आपको यहाँ पे टेबल पे प्रोवाइड किया है। उसके डिसिप्लिन आप प्लीज़ एक बार देख लेना। ओके, हमारा नेक्स्ट कैटेगरी है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। तो ये अवार्ड किसको दिया जाता है? तो कॉर्पोरेट एंटिटीज, चाहे फिर वो प्राइवेट एंटिटी हो या तो फिर पब्लिक सेक्टर एंटिटी हो, sports control bodies, NGOs including the sports bodies at the state and national level who played a visible role in the area of the sports promotion and development. कि जो संस्था ने स्पोर्ट्स के प्रमोशन के लिए, स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया है उसको ये राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया जाता है। तो इस बार तीन संस्था को दिया गया है, राइट। और ये 2009 से ये अवार्ड दिया जाता है, राइट। तो मैंने आपको यहाँ पे टेबल के अंदर कौन सी तीन संस्था को ये राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार ये अवार्ड मिला है उसका लिस्ट दिया है, बराबर ना, राइट। तो आपको एक बार ये देख लेना है, बराबर। उसके अलावा लास्ट कैटेगरी है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ये award overall top performing university in inter university tournaments के अंदर जो यूनिवर्सिटी ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है ये अवार्ड इसको दिया जाता है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अवार्ड। तो इस बार ये अवार्ड एक यूनिवर्सिटी को दिया गया, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी। कहाँ से बिलोंग करती है? अमृतसर से। और इस यूनिवर्सिटी को ट्वेंटी फोर्थ टाइम ये अवार्ड दिया गया है। 1956 से अवार्ड दिया जाता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो यूनिवर्सिटी इंटर यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट्स के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को जो अमृतसर से बिलोंग करती है ट्वेंटी फोर्थ टाइम ये अवार्ड जीती है, बराबर ना। तो इसके लिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगर मैं ministry of youth affairs and sports की बात करूँ तो यूनियन मिनिस्टर कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर। और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है? नीतीश प्रामाणिक, जो जिनकी कंस्टिट्यूंसी वेस्ट बंगाल कुच बहर। और अनुराग सिंह ठाकुर की कंस्टिट्यूंसी हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से है, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि इंडिया's मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो वो डिक्लाइन हुई है to 97 per lakh live birth in 2018 to 20। तो इस न्यूज़ को समझने से पहले तो ये मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो क्या होता है उसके बारे में देख लेते हैं। ओके, तो व्हाट इज़ मैटरनल मोर्टेलिटी? तो maternal mortality in the region is a measure of the reproductive health of the women in the area. According to the WHO, maternal death is the death of the woman while pregnant or within the 40 days of the termination of the pregnancy, irrespective of the duration and site of the pregnancy, from any cause related to the or aggravated by the pregnancy or its management, but not from the accidental or incidental causes. कि मैटरनल डेथ अगर एक कोई वुमेन की होती है तो मैटरनल डेथ किसको बोला जाता है? अगर कोई वुमेन प्रेगनेंसी के दौरान कोई ना कोई रीज़न से एक्सपायर हो जाती है, कोई भी रीज़न, लेकिन वो प्रेगनेंसी से रिलेटेड होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई इंसिडेंट की वजह से, कोई एक्सीडेंट की वजह से उसकी डेथ हो गई। प्रेगनेंसी की वजह से, प्रेगनेंसी के दौरान अगर किसी की कोई वुमेन की डेथ हो जाती है, बराबर ना, और या तो फिर अगर आ, आपने अबॉर्शन करवाया, प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवाया, उसके 42 दिन के अंदर आप, आ, कोई वुमेन की डेथ हो जाती है तो उसको बोलते हैं मैटरनल डेथ, राइट। तो maternal mortality ratio which is defined as a number of the maternal death during the given time period per 1 lakh live birth during the same period, कि 1 लाख लो-, अ, छोटे बच्चों का जन्म हुआ उस पीरियड के दौरान कितनी वुमेन की मैटरनल डेथ हुई उसको बोलते हैं maternal mortality ratio. I think आपको इस सम-, अ, डेफिनेशन का समझ में आया होगा अच्छे से, बराबर ना। ओके, इंडिया का जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो है वो डिक्लाइन हुआ है और वो कितना हो गया है 97 पर लाख लाइव बर्थ इन 2018 टू 20। तो इंडिया का जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो जो 2014 टू 16 के अंदर, 2014-16 के अंदर कितना था, 130 था, मतलब 130 मैटरनल डेथ होती थी पर 1 लाख लाइव बर्थ के टाइम पीरियड के दौरान, और अभी वो कितना हो रहा है 97। तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया इंडिया ने। उसके अलावा नेशनल लेवल पे तो 97 है, लेकिन अगर मैं बात करूँ, अ, स्टेट लेवल पे तो Assam has the highest maternal mortality ratio, कितना है 195, और केरला सबसे लोएस्ट 19 पर लाख लाइव बर्थ्स, बराबर ना। Assam is followed by the Madhya Pradesh, Madhya Pradesh के अंदर 173 मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो है पर लाख लाइव बर्थ, एंड उत्तर प्रदेश के अंदर 167 है, राइट। और केरला के अंदर सबसे कम है 19 पर लाख लाइव बर्थ, लेकिन उसके बाद उससे सेकंड लोएस्ट कहाँ पे है, महाराष्ट्र के अंदर 33, और थर्ड लोएस्ट है तेलंगाना के अंदर 43। बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया इन तीनों स्टेट्स ने।
अगर मैं एज वाइज ये मोर्टेलिटी, अ, डेथ को, मैटरनल डेथ को अगर मैं क्लासीफाई करूँ तो highest number of the maternal death 32% maternal death है ना 20 टू 24 एज की वुमेन के अंदर देखने को मिली है, 30% 25 टू 29 इयर्स की वुमेन के अंदर और 20% 30 टू 34 इयर्स की वुमेन के अंदर ये डेथ को, मैटरनल डेथ को देखने को मिला है, राइट। अगर मैं 15 से 10 साल की जो गर्ल्स होती है उनके अंदर भी मैटरनल डेथ को देखने को मिला है 6%, मतलब वो, अ, चाइल्ड मैरिज को, अ, डिफाइन करती है, है ना। अगर 10 से 15 साल की लड़कियाँ बराबर ना मैटरनल डेथ जिनकी होती है प्रेगनेंसी के दौरान 6% बराबर, मतलब चाइल्ड मैरिज हुआ होगा तभी हो सकता है, बराबर ना, ओके। तो अगर ये तो हमारे बात हुई कि भाई नेशनल लेवल पे इंडिया का इतना परफॉर्मेंस हुआ, अलग-अलग स्टेट्स का इतना परफॉर्मेंस है, लेकिन यूएन ने क्या टारगेट रखा है मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो के ऊपर, उसके बारे में बात करते हैं। तो टारगेट 3.1, the goal 3.1 of the sustainable development goal set by the UN aims at the reducing the global maternal mortality ratio to less than 70 per 1 lakh live birth. तो ग्लोबल लेवल पे मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो कितना होना चाहिए, 70 से कम होना चाहिए, 70 से कम होना चाहिए। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 3.1 है, राइट, ओके। और India is a signatory to the UN sustainable development goals which adopted a global maternal mortality ratio target of fewer than 70 death per 1 lakh live births by 2030। तो इंडिया को भी इस गोल को अचीव करना पड़ेगा। इंडिया ने मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को कम करने के लिए बहुत ही अच्छे इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं। उसके अंदर कुछ इनिशिएटिव्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, labour room quality improvement initiative जिसको बोलते हैं लक्ष्य 2017 के अंदर लॉन्च किया गया था, पोषण अभियान 2018 के अंदर लॉन्च किया गया था, और सुमन सुरक्षित मातृत्व आश्वासन, बराबर ना। तो ये बहुत सारे इनिशिएटिव्स इंडिया के द्वारा लॉन्च किए गए हैं to reduce the maternal mortality ratio in the India, बराबर ना, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently forty first edition of the India international trade fair हुआ था, कहाँ पे, दिल्ली के अंदर। उसके बारे में बात करते हैं। तो हमारे जो मिनिस्टर है Piyush Goyal, ministry of commerce and industry, उन्होंने अभी उद्घाटन किया था forty first edition of the India international trade fair, कहाँ पे, प्रगति मैदान के अंदर। उसकी थीम क्या रखी गई थी इस इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर की, vocal for local, local to the global, important है। थीम क्या रखी गई थी इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर की, vocal for local, local to the global. और ये India international trade fair organise किसके द्वारा किया गया था, तो इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन इसके द्वारा किया गया था। और ये इंडिया ट्रेड प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन वो डिवीजन है ministry of commerce and industry का, राइट, ओके।
तो ये इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर ये फोर्टी फर्स्ट एडिशन की अगर मैं बात करूँ तो इस इवेंट के अंदर टोटल 29 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज से एग्जीबिटर्स आए थे इस इवेंट के अंदर अपनी प्रोडक्ट को एग्जीबिट करने के लिए, राइट। और उसके अलावा इस इवेंट के अंदर फॉरेन एग्जीबिटर्स भी आए थे बारह कंट्री से। कौन कौन से बारह country? Afghanistan, Bangladesh, Bahrain, Belarus, Iran, Nepal, Thailand, तुर्की, यूएई एंड यूके। ये बारह कंट्रीज से एग्जीबिटर्स आए थे। उसके अलावा देश के ट्वेंटी नाइन स्टेट्स और यूनियन से अलग अलग एग्जीबिटर्स आए थे अपनी प्रोडक्ट को यहाँ पे एग्जीबिट करने के लिए, राइट। उसके अलावा जो एमएसएमई पेविलियन था उसने highest percentage of the women lead entrepreneurs, बराबर ना। तो अगर वुमेन का सबसे ज़्यादा परसेंटेज देखने को मिला कहाँ पे? एमएसएमई पेविलियन, छोटी जो उद्योग होते हैं, छोटे उद्योग, बराबर ना, वहाँ पे वुमेन इंटरप्रीनर्स ज़्यादा थे, बराबर ना। ओके, अगर मैं कुछ अवार्ड्स के बारे में बात करूँ तो इस forty first India international trade trade fair के दौरान the ministry of health and family welfare का जो पेविलियन था उसको अवार्ड दिया गया for its outstanding contribution towards the public communication and outreach. देखो, मैंने आपको पहले भी बताया कि पेविलियन का मतलब क्या होता है कि वो अपने अपने जगह पे अपना थीम रिप्रेजेंट करते हैं कि उन्होंने क्या काम किया है, उनके प्रोडक्ट क्या है, वो एक थीम बेस्ड मैनर में वो रिप्रेजेंट करते हैं, राइट। तो यहाँ पे ministry of small and medium enterprise MSME pavilion के अंदर सबसे ज़्यादा वुमेन इंटरप्रीनर्स थे। उसके अलावा ये जो ministry of health and family welfare है उनको अवार्ड दिया गया, क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी बात को बहुत अच्छी तरीके से कम्युनिकेट किया, बराबर ना। उनके पेविलियन का थीम क्या था? Heal in India, heal by India. तो health pavilion highlight the numerous ministry of health and family welfare के इनिशिएटिव्स उन्होंने हाईलाइट किए, उन्होंने अपनी स्कीम्स को हाईलाइट किया, राइट। कौन कौन सी स्कीम को? तो पीएम टीबी मुक्त भारत अभियान, national universal immunisation programme, Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। उन्होंने अपनी ये बातों को, अपनी ये योजनाओं को, अपनी ये स्कीम्स को थीम मैनर में बहुत ही अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट किया, राइट। इसके लिए उनको ये अवार्ड मिला इस फेयर के दौरान। फॉरेन सेक्टर के अंदर, मतलब जो फॉरेन कंट्रीज़ ने अपने अपने जो पेविलियंस यहाँ पे रिप्रेजेंट किए थे, बराबर, उसमें सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किसने, गोल्ड मेडल किसको मिला? अफगानिस्तान को मिला, बराबर ना, फॉरेन सेक्टर के अंदर। और सिल्वर मेडल किसको मिला? थाईलैंड को। और ब्रॉन्ज मेडल किसको मिला? तुर्की को, बराबर ना। उसके अलावा स्टेट और यूनियन टेरिटरी कैटेगरी के अंदर गोल्ड मेडल मिला केरला पेविलियन को। केरला की जो इंडस्ट्रीज थी उन्होंने अपना पेविलियन को बहुत ही अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट किया, बराबर ना। इसके लिए स्टेट और यूनियन टेरिटरी कैटेगरी के अंदर गोल्ड मेडल मिला केरला पेविलियन को, फॉरेन सेक्टर के अंदर अफगानिस्तान को, और उसके अलावा हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर को बेस्ट कम्युनिकेशन का अवार्ड मिला, बराबर ना। ओके, उसके अलावा certificate for the excellence in the display, ये अवार्ड किसको मिला? ओडिशा को मिला। Certificate for the excellence in the display award किसको मिला? ओडिशा को, इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर के अंदर, बराबर ना। तो आपको इतनी चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। अगर मैं minister of commerce and industry की बात करूँ तो कौन है? पीयूष गोयल। और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है? अनुप्रिया पटेल और सोम प्रकाश। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बातें अच्छे से समझ में आया होगा। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली यूपी के जो सीएम है योगी आदित्यनाथ ने लॉन्च किया one district one sports scheme, उसके बारे में बात करते हैं। तो Yogi Adityanath chief minister of the Uttar Pradesh, उन्होंने लॉन्च किया one district one sports scheme to promote the indigenous sports in the UP. Okay friends, सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि यूपी के अंदर 75 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो 75 डिस्ट्रिक्ट्स के अपने अपने यूनिक प्रोडक्ट वो डिक्लेयर करें ताकि The scheme aims to revive the indigenous sports that are losing their presence in the field. ये स्कीम क्यों प्रमोट किया गया, ये स्कीम क्यों लॉन्च किया गया? ताकि जो इंडिजिनस स्पोर्ट्स है, जो, अ, हर एक डिस्ट्रिक्ट के अपने अपने जो, अ, यूनिक स्पोर्ट्स होते हैं वो अपनी वैल्यू को लूज कर रहे हैं, तो इसको रिवाइव करने के लिए The Department of Sports Uttar Pradesh is set to prepare the blueprint of the scheme and identify the popular sports of the each district. The One District One Sports scheme is started in line with the One District One Product scheme, which promoted the local items of the each of the 75 district of the Uttar Pradesh. तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंदर 75 डिस्ट्रिक्ट से उत्तर प्रदेश के वो सभी डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग प्रोडक्ट्स हैं, यूनिक प्रोडक्ट्स हैं, उसको प्रमोट किया जाता है, बराबर ना। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो objective of the government is to promote the sports culture and keep the younger generation healthy in the state and provide the platform for the sports person. Under the One District One Sports scheme, one sport will be identified in the each of the 75 district of the Uttar Pradesh to find the district wise sports specific talent. तो हर एक डिस्ट्रिक्ट का खुद का एक, अ, अ, जो स्पेसिफिक स्पोर्ट्स है उसको आइडेंटिफाई किया जाएगा ताकि डिस्ट्रिक्ट वाइज टैलेंट को आइडेंटिफाई किया जाए, right. The scheme aims to encourage the youth of the state to take up the sports and hone their skills. Water sports will be an integral part of the One District One Sports scheme for the district situated on the banks of the major rivers. बराबर ना? तो जो, जो डिस्ट्रिक्ट मेजर रिवर्स के बैंक के ऊपर है तो वहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स भी इसी स्कीम के अंडर में आ जाएगा। At present 57 districts have been taken up and divided across the 13 sports and the sports department is working on the appointing the coaches. बराबर ना? तो 57 डिस्ट्रिक्ट्स ने तो अपने अपने, अ, स्पोर्ट्स को आइडेंटिफाई भी कर लिया और 13 स्पोर्ट्स यहाँ पे अलग-अलग स्पोर्ट्स पे उनको, अ, वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स का ये कैटेगरी डिवाइड किया गया है, बराबर ना।
तो यहाँ पे कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन सा स्पोर्ट्स फेमस है वो आप यहाँ पे लिखा है, लेकिन वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो बस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस न्यूज़ के अंदर कि one district one sports scheme किसके द्वारा लॉन्च की गई, यूपी के द्वारा। One district one product scheme ये भी यूपी के द्वारा लॉन्च की गई थी। 75 डिस्ट्रिक्ट के 75 प्रोडक्ट्स को यहाँ पे प्रमोट किया जाता है one district one product scheme के अंदर में, और उसी के इनलाइन के अंदर one district one sports product को लॉन्च किया गया है, वन स्पोर्ट्स को लॉन्च किया गया है यूपी के द्वारा, बराबर ना। ओके। ओके।